आप में से बहुत सारे छात्र व छात्राएँ कमेंट भी कर रहे हैं और आप में से बहुत सारे छात्र व छात्राएँ जानने का भी प्रयास कर रहे होंगे कि हिंदी काव्य का जो मॉडल पेपर होगा या फिर क्वेश्चन पेपर जो परीक्षा में आएगा वो किस प्रकार का होगा, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाने की उम्मीद है, ठीक है। तो आज मैंने सोचा कि एक छोटी सी वीडियो बना दी जाए और आप सभी को सारे क्वेश्चनों के जो डाउट है, जो आपको फालतू के मतलब क्वेश्चन दिमाग पे आते रहते हैं, उनका आपको सोल्यूशन मिल जाए, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, ठीक है। अगर आपकी परीक्षा कल है तो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है आप सभी के लिए। तो चलिए आपको सिंपल सा हम आपको पूरा का पूरा फंडा बताते हैं कि कैसे प्रश्न का उत्तर देना है, क्या क्या आपको करना है, पूरी जानकारी। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये इसी वर्ष 2023 और 24 का सेशन का मॉडल पेपर इसी वर्ष का है, अभी रिसेंटली में हुआ है, ठीक है। और आपकी परीक्षा कल है तो आप लोग को पता चल जाएगा भैया किस प्रकार का पेपर होता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये बी फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। पार्ट वन यानी कि फ़र्स्ट ईयर सेमेस्टर आपका फ़र्स्ट है, 2023 और 24 के सेशन का एक पेपर है, ठीक है, अभी ओके। और हिंदी काव्य है। तो सबसे पहले आप परीक्षा देने जाएँगे ना, तो इसी तरह आपको पहले वहाँ पर समय लिखा रहेगा। कुछ यूनिवर्सिटी में तीन घंटे का समय मिलता है और कुछ यूनिवर्सिटी में दो घंटे का समय मिलता है। तो ये आप जब परीक्षा देने जाएँगे तो वहाँ पर आपको पूरा दिशा निर्देश दिया होगा। और पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी में, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, ओके। आपको ध्यान रखना है जिस हिसाब से आपको टाइम दिया जाएगा उसी हिसाब से आप लोगों को उत्तर देना है प्रश्न का, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, वरना आप लोग आराम आराम लिखते रहें और दो घंटा आपका पूरा हो जाए आपको पता ही ना चले। और इस बात को ध्यान रखना है, अगर आपके पास वॉच है यानी कि घड़ी है, हाथ पहनने, हाथ में पहनने वाली, ठीक है, तो आप ज़रूर लेकर जाइएगा, ठीक है। इससे आपके माइंड पर प्रेशर पड़ेगा और प्रेशर पड़ेगा तो आप लोग जल्दी जल्दी लिखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। आपकी परीक्षा में जो घड़ी होती है वो बहुत बड़ा रोल अदा करती है, ठीक है। ये कई सारे छात्रों का एक्सपीरियंस है, मेरा भी एक्सपीरियंस है और आप सभी को मैं बता रहा हूँ, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये छोटी-छोटी बातें आपको सफल बना सकती हैं, जो कि आपको ध्यान रखना है, ओके। उसके बाद अति लघु, यहाँ पर आपको दिशा निर्देश भी पढ़ने के लिए दिया जाएगा। यहाँ पर लिखा रहेगा नोट में कि आपको बताया जाएगा कि अति लघुत्तरीय में या फिर जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उनमें से कितने शब्दों का उत्तर, ठीक है, मतलब कितने प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में देना, उनके लिए कितने नंबर मिलेंगे उस प्रश्न के लिए, सारी जानकारी आपको दी जाती है। तो सबसे पहले खंड आज आ जाएगा, उसमें लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें लिखा रहेगा कि भैया इनमें दिए गए सभी प्रश्नों का उत्तर देना अनिवार्य है और प्रति प्रश्न का उत्तर कम से कम आपको 50 शब्दों में देना ही देना है। 50 से कम देंगे तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। 50 से 100, 150 हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। और आपको मैं बता दूँ कि आप ज़्यादा पूरा अति लघुत्तरीय के जो भी उत्तर होंगे उनको आप डिस्क्राइब करके ज़्यादा मत लिखा करिए, ठीक है। आप लोग 50 और 100 शब्दों के बीच ही लिख दीजिएगा, ज़्यादा नहीं लिखने की आवश्यकता है। और आपको प्रति प्रश्न के लिए कुछ यूनिवर्सिटियों में अति लघु उत्तर में 2 नंबर मिलते हैं, कुछ में 3 मिलते हैं, ठीक है। तो ये आप, ये आप अपनी यूनिवर्सिटी के हिसाब से तय कर लेंगे। तो इसी तरह आपको प्रश्न देखने को मिलेगा, मिलेगा जैसे कि नाथ साहित्य में गोरखनाथ का महत्व पर प्रकाश डालिए, ठीक है। अगर आप इस प्रश्न का उत्तर तैयार करना चाह रहे हैं तो इसको इग्नोर कर दीजिएगा, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, कभी कदार आने वाला क्वेश्चन है, ओके।
अगला प्रश्न है कि सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि का संक्षिप्त परिचय दीजिए। ये भी सेम उसी तरह है, कभी कदार आने वाला क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, ठीक है। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि परीक्षा में पिछले सालों में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है, और इस बार भी आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है, जो आपकी परीक्षा लगी हुई है कल, ठीक है, उसमें इस प्रश्न के आने की पूरी उम्मीद है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि सगुण काव्यधारा और निर्गुण काव्यधारा। पहले तो आपको तैयार कर लेना कि सगुण काव्यधारा किसे कहते हैं, सगुण काव्यधारा के प्रमुख कवि, सगुण काव्यधारा के, ठीक है, प्रमुख रचनाएँ, उसके बाद निर्गुण काव्यधारा की प्रमुख रचनाएँ, निर्गुण काव्यधारा के प्रमुख कवियों के नाम, ठीक है, और सगुण और निर्गुण काव्यधारा में डिफरेंस क्या है, ठीक है, ये आपको तैयार कर लेना। गारंटी दे रहा हूँ, सगुण और निर्गुण काव्यधारा से जुड़ा आप अगर उत्तर तैयार कर लेंगे तो आपका व्यर्थ नहीं जाएगा, ये प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है भैया, तुलसीदास के राम पर अपना विचार व्यक्त कीजिए। हालाँकि तुलसीदास जी से बहुत सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे, लेकिन कौन सा आएगा ये मतलब कि ये नहीं, मतलब कि हंड्रेड परसेंट की यही प्रश्न आएगा। तुलसीदास जी से प्रश्न आएँगे हंड्रेड परसेंट श्योर है, कम से कम एक तो पक्का आएगा और ज़्यादातर दो आते हैं, ठीक है, दो प्रश्न तुलसीदास जी से जुड़े आएँगे, ठीक है। तो तुलसीदास जी का पहले के पहले आपको जीवन परिचय तैयार कर लेना है और तुलसीदास जी की बारह प्रमुख रचनाएँ हैं उनके बारे में आपको फोकस कर लेना है, ठीक है। इनसे संबंधित ज़्यादातर क्वेश्चन इस प्रकार आता है कि तुलसीदास जी की प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए। पिछले सालों में मैंने देखा ऐसे ही प्रश्न आए। तो तुलसीदास जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय, जन्म कहाँ पर हुआ, मृत्यु कहाँ पर हुई, इन्होंने साहित्यिक क्षेत्र में अपना क्या योगदान दिया, इनकी कौन कौन सी रचनाएँ हैं, ठीक है, इस प्रकार के प्रश्न आपको तैयार करना है, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है कि अष्टछाप के कवियों का नाम लिखिए। ये अष्टछाप, अष्टछाप एक रचना है जिसमें आठ कवियों ने अपनी अलग-अलग कविताओं और रचनाओं के माध्यम से, ठीक है, इसको प्रस्तुत किया है, तभी से इसका नाम अष्टछाप के कवि, मतलब कि अष्टछाप पड़ गया, क्योंकि इसमें आठ कवि के अलग-अलग रचनाएँ हैं, ठीक है, मिलकर उन्होंने रचना की है अष्टछाप की, ठीक है, आठ अलग-अलग कवियों ने। तो उससे संबंधित क्वेश्चन है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार परीक्षा में आ चुका, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि घनानंद का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो घनानंद से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कदार फंस जाता है, तो आप चाहे तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि गुरु के महत्व पर सोदाहरण कबीर के विचार बताइए। तो ये प्रश्न नहीं आएगा, मैं आपको बता दूँ, लेकिन कबीर दास जी से प्रश्न जुड़ा आएगा। तो सबसे पहले आपको कबीर दास जी का जीवन परिचय तैयार कर लेना, पहली बात। दूसरी बात, इनका सामाजिक प्लस धार्मिक क्षेत्र में क्या योगदान रहा, ये हमेशा फंसता है, तो इसको आप तैयार कर लेना बस, ठीक है। केशव की हृदयहीनता का तात्पर्य स्पष्ट कीजिए, ठीक है, तो ये क्वेश्चन नहीं आएगा। केशवदास जी से जुड़े अन्य क्वेश्चन आएँगे, जैसे कि केशवदास जी को जीवन परिचय आपको तैयार कर लेना, इनकी रचनाएँ आपको तैयार कर लेना कि कौन-कौन सी रचनाएँ रची, ठीक है। और केशवदास जी को, ठीक है, कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है इनको, इसके बारे में आपको तैयार कर लीजिएगा कि क्यों कहा जाता है, ये भी महत्वपूर्ण है।
अगला कि रीत सिद्ध कवि बिहारी का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो बिहारी लाल जी के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा, ये आ जाता है रीत सिद्ध, ठीक है, रीत सिद्ध और रीतबद्ध, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन फंसेंगे, आपको ध्यान रखना है। और अगला है कि महाकवि निराला है, कभी कदार आता, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अब आपको अगले खंड में लघु उत्तर देखने को मिलेंगे। लघु उत्तर में बताया जाएगा, जैसे कि यहाँ पर लिखा कि तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए, ठीक है। तो लघु उत्तर में आगे जितने भी प्रश्न दिए गए इनमें से किन्हीं तीन ही प्रश्नों का उत्तर देना है, ठीक है। हालांकि इसमें पाँच से छः क्वेश्चन होते हैं और बोला जाता है कि किन्हीं तीन प्रश्नों को उत्तर दीजिए बस, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है सिर्फ तीनों को देना। कई सारे छात्र क्या करते हैं, पाँच से छः क्वेश्चन तो सभी का उत्तर दे देते हैं, ठीक है। तो आपको सभी का उत्तर नहीं देना है, जितने भी यहाँ पर बोलेगा, तीन बोलेगा तो तीन का उत्तर देंगे, पाँच बोलेगा तो पाँच का उत्तर देंगे, चार बोलेगा तो चार, दो का बोलेगा तो दो, ठीक है, क्योंकि आपको उस हिसाब से नंबर मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर बोला कि तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए और यहाँ पर कई सारे प्रश्न, एक दो तीन चार प्रश्न हैं, ठीक है। तो आप चारों को उत्तर देंगे तो आपका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। हालांकि और, और भी क्वेश्चन है, जैसे कि वन टू थ्री फोर, देखिए पांच क्वेश्चन है, तो अगर आप पांचों प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं लेकिन आपको उसके लिए मिलेंगे तीस ही नंबर, ठीक है। आप चाहे पाँच का उत्तर दीजिए चाहे तीन का उत्तर दीजिए, मतलब तीन प्रश्नों का उत्तर देंगे तब भी आपको तीस नंबर मिलेंगे, पांच प्रश्नों का उत्तर देंगे तब भी आपको तीस ही नंबर मिलेंगे। तो इससे बेटर है कि तीन ही प्रश्नों का उत्तर दिया जाए, ठीक है। अब उसके बाद आपको कुछ पद्यांश दिए जाएंगे जिनके आप लोगों को प्रसंग दिए जाएंगे, ठीक है, वो पद्यांश पंक्तियाँ दी जाएंगी जिनकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है, ठीक है। तो ये पैराग्राफ जैसे दिया गया है कि भैया पैराग्राफ में आपको संदर्भ लिखना पड़ेगा कि भैया ये आपके बी फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के कौन से लेसन का है और इसके जो रचयिता हैं, रचनाकार हैं, उनका क्या नाम है, ठीक है। इसी तरह चार पैराग्राफ दिए जाते हैं, ठीक है। किन्हीं दो पैराग्राफ को आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है, ठीक है, ठीक है। तो वो संदर्भ सहित व्याख्या आप अपने अनुसार तैयार कर लीजिएगा, ओके। उसके बाद आपको कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे दीर्घ उत्तरे में, ठीक है। तो दीर्घ उत्तरे में भी आपको पूरी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी, यहाँ पर लिखा रहेगा जितने भी प्रश्नों को उत्तर देना है। हालांकि अवध यूनिवर्सिटी में ज़्यादातर आता है कि दीर्घ उत्तरे में लिखा रहेगा कि किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए, हालांकि इसमें एक ही लिखा, लेकिन जो आर एम मिली हुई यानी कि अवध यूनिवर्सिटी में उसमें दो लिखा रहता है, दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए, ओके। और बताया जाए कि करीब करीब 500 शब्दों में देना है और लघु दीर्घ उत्तरीय का जो उत्तर देने पे आपको 10 नंबर मिलेंगे, ठीक है। और दो प्रश्न का उत्तर देने पे आपको 20 नंबर मिलेंगे, ठीक है। पहले को एक प्रश्न का उत्तर देंगे तो 10 मिलेंगे, दो का उत्तर देंगे तो 20 मिलेंगे, ठीक है, ओके। अगला मतलब कि इसमें प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि कबीर की भक्ति विषयक अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। तो मैंने आपको बताया कि कबीरदास जी का जीवन परिचय तैयार कर लेंगे तो उसमें सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तुलसीदास जी से भी जुड़ा क्वेश्चन देखिए अतिलघु उत्तर में पूछा गया था, दीर्घ उत्तर में पूछा गया, तो मैंने बताया दो प्रश्न तो आते हैं हमेशा, ठीक है। तो कबीरदास, तुलसीदास और बिहारी जी, ये सब कॉमन क्वेश्चन है जो कि फंसते हैं हमेशा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि निराला छायावाद के प्रतिनिधि कवि हैं, इस कथन की विवेचना कीजिए। छायावाद से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। छायावाद, द्विवेदी युग, भारतेंदु युग, इनसे सबसे क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है। और अज्ञेय जी से भी जुड़ा क्वेश्चन कई बार परीक्षा में फंस चुका है। तो अज्ञेय जी का पूरा नाम आप सभी को मालूम भी होना चाहिए, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय। अज्ञेय इनको उपाधि मिली है, ठीक है, लेकिन इनका पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय है। तो इनका जीवन परिचय भी आपको ध्यान रखना है। और ये बहुमुखी काव्य यानी कि रचनाएं हैं, उसके, उसके बारे का परिचय देना, ठीक है। ये भाई ये, ये बहुत ही इंटरेस्ट रखते हैं रचनाओं में, ठीक है, उसी से संबंधित क्वेश्चन है। तो इनकी रचनाओं में क्या-क्या देखने को मिलता है, उनकी रचनाएं, ठीक है, किस पर आधारित होती हैं, इनकी रचनाओं की क्या विशेषताएं रहती हैं, वो चीज़ें आपको लिखना है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको पेपर देखने को मिलेगा जब भी आपकी परीक्षा होगी, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे पैटर्न ऐसे ही होगा, ऐसे प्रश्न आएंगे, कुछ अति लघु उत्तरीय, कुछ लघु उत्तरीय, कुछ दीर्घ उत्तरीय, कुछ की आपको संदर्भ से व्याख्या करनी रहेगी, ऐसा ही पैटर्न आएगा पूरा का पूरा, ठीक है। और अगर आपने हमारी महासंग्राम वीडियो नहीं देखी है तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने हिंदी की महासंग्राम वीडियो शायद, हाँ अभी थोड़ी देर पहले मॉर्निंग में शायद अपलोड कर दी थी मैंने वीडियो, ठीक है, मॉर्निंग में, हाँ तो मॉर्निंग में अपलोड कर दी है महासंग्राम वीडियो, और उसमें क्वेश्चन आंसर दोनों हैं और उसी में से सारे के सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेंगे गारंटी के साथ। और बाकी आप लोग तैयार कर लीजिएगा, वो पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी अगर आप मैसेज करते हैं तो। जय हिंद।